Assalam-o-Alaikum viewers, welcome to my channel. Previous video में हमने अपने ब्लॉग को गूगल सर्च कंसोल में ऐड करना सीखा था। हमने अपने ब्लॉग को इसलिए गूगल सर्च इंजन में ऐड किया था क्योंकि हमारा ब्लॉग गूगल के सर्च में नज़र आए। आज की वीडियो में आप लोग ये सीखेंगे कैसे आप अपने ब्लॉग पर theme को इंस्टॉल करेंगे और इसको कैसे customize करेंगे, मतलब इसका लेआउट कैसे चेंज करेंगे और जो एक्स्ट्रा चीज़ें हैं जिनकी हमें बिल्कुल भी ज़रूरत नहीं है इनको हम कैसे रिमूव करेंगे। तो चलें करते हैं स्टार्ट आज की इंफॉर्मेटिव वीडियो को। सबसे पहले आपने अपने ब्लॉगर के डैशबोर्ड को ओपन कर लेना है। ब्लॉगर के डैशबोर्ड को ओपन करने के बाद आप इधर से अपने theme को डाउनलोड करेंगे। पहले मैं आपको दिखा देती हूँ, हमने जब ब्लॉगर का अकाउंट सेटअप किया था तो बाय डिफ़ॉल्ट हमारे पास कौन सा theme था। तो बाय डिफ़ॉल्ट हमारे पास ये वाला theme था। तो अब हम इसे कैसे रिमूव करेंगे, मतलब इसका हम कैसे एक कस्टम theme ऐड करेंगे। तो वो हम पहले तो गूगल से डाउनलोड करेंगे। डाउनलोड करने के बाद हम इधर अपलोड करेंगे तो इसकी जगह वो वाला theme आ जाएगा जो हम अपलोड करेंगे। बाय डिफ़ॉल्ट ये वाला theme है। तो आप इधर गूगल पर टाइप करेंगे सोरा SEO 2। इसके बाद आप एंटर प्रेस करेंगे। एंटर प्रेस करने के बाद ये जो फर्स्ट लिंक है सोरा SEO 2 blogger और ये वेबसाइट है गोया बी templates डॉट कॉम। आपने इस लिंक पर क्लिक करना है, ये जो फर्स्ट लिंक नज़र आ रहा है। इसके बाद आप थोड़ा सा नीचे स्क्रॉल डाउन करेंगे। स्क्रॉल डाउन करने के बाद आप इधर से अप, अपने ब्लॉगर का theme का लाइव प्रीव्यू भी देख सकते हैं अगर देखना हो तो, वरना आप इसके बाद डाउनलोड पर क्लिक करेंगे। तो डाउनलोड पर क्लिक करने के बाद ये फ़ाइल आपके लैपटॉप पर डाउनलोड हो चुकी है। इसके बाद आप डाउनलोड पर आएंगे। डाउनलोड पर आने के बाद आप इधर से राइट क्लिक करेंगे। राइट क्लिक करने के बाद आप इधर से एक्सट्रैक्ट फाइल्स करेंगे। एक्सट्रैक्ट फाइल्स करने के बाद आप इसे ओके करेंगे। ओके करने के बाद हमारे पास ये एक फोल्डर है, है। तो इसके बाद आप इधर से XML document को अपलोड करेंगे अपने ब्लॉगर के डैशबोर्ड पर। तो ये theme आपके ब्लॉगर पर इंस्टॉल हो जाएगा। आपने ये ध्यान रखना है, आपने XML document को अपलोड करना है। अगर आपके पास विन आर ए आर software नहीं है तो आप गूगल पर टाइप करेंगे तो वो सॉफ्टवेयर आ जाएगा, उसके बाद आप उसे डाउनलोड कर सकते हैं। तो उसके बाद डाउनलोड करने के बाद एक्सट्रैक्ट हो जाएगी आपकी फ़ाइल। अगर आपके पास भी आर सॉफ्टवेयर नहीं है, इसलिए बता रही हूँ मैं ये। तो डाउनलोड करने के बाद आप इसे क्लोज़ करेंगे इधर से और इधर वापस आप अपने ब्लॉगर के डैशबोर्ड में आएंगे, नीचे थोड़ा सा स्क्रॉल डाउन करेंगे। स्क्रॉल डाउन करने के बाद आप theme पर क्लिक करेंगे। theme पर क्लिक करने के बाद आप इधर क्लिक करेंगे, customize पर क्लिक करेंगे। customize पर क्लिक करने के बाद आप इधर से रिस्टोर पर क्लिक करेंगे। रिस्टोर पर क्लिक करने के बाद आप अपलोड पर क्लिक करेंगे। अपलोड पर क्लिक करने के बाद आप इधर से XML document को सिलेक्ट करेंगे। सिलेक्ट करने के बाद ये जो XML document है इसे आपने सिलेक्ट करना है। सिलेक्ट करने के बाद आप ओपन करेंगे। ओपन करने के बाद ये theme रिस्टोर हो जाएगा। तो इधर मैसेज भी अपीयर हो जाएगा भी आपका theme अपलोड हो चुका है। तो ये रिस्टोर हो गया हमारा theme. इसके बाद हम अपने theme का प्रीव्यू करते हैं भी वो चेंज हुआ भी है या नहीं। बाय डिफ़ॉल्ट ये वाला theme है। इधर से हम रिफ्रेश करेंगे तो जो हमने theme अपलोड किया था वो इधर आ जाएगा। तो ये theme हमारा आ चुका है। अब हमने एक स्टेप कर लिया है आज की वीडियो का, theme को डाउनलोड करके इसको अपने ब्लॉगर पर अपलोड कर दिया है। अब हम जो हमारा स्टेप नंबर टू है वो है theme की कस्टमाइजेशन। हम कैसे ये जो फालतू चीज़ें हैं इनको कैसे हम डिलीट करेंगे और इधर से इसकी अगर आपको ज़रूरत नहीं है ये आप लोग कैसे रिमूव करेंगे। अबाउट मेन्यू अगर आपको नहीं चाहिए, फुटर पर चाहिए तो आप इन चीज़ों को फुटर पर भी ला सकते हैं। तो टॉप पर आपका ये जो है रिस्पॉन्सिव ऐड आएगा। जब आपको अप्रूवल मिलेगी तो आप कोड पे कोड पेस्ट करेंगे अपने ब्लॉगर के theme में, लेआउट में, तो इधर आपका ऐड नज़र आएगा। तो इधर से आप अपने सोशल मीडिया के जो हैं अकाउंट वो भी अटैच कर सकते हैं। इधर हम अपने ब्लॉग के पेजेस बनाएंगे, home, about us, contacts us, disclaimer, privacy policy. तो ये हम पेजेस बनाएंगे। इधर से हम मेन्यूज़ ऐड करेंगे। आज की वीडियो में हम वो चीज़ों की कस्टमाइजेशन करेंगे जिनको हमने अपने ब्लॉगर से रिमूव करना है। तो नेक्स्ट स्टेप बाय स्टेप मैं आपको बताऊंगी कैसे आप पहले अपने पेजेस बनाएंगे। पेजेस बनाने के बाद आप इधर से मेन्यूज़ बनाएंगे, क्योंकि अगर हमने मेन्यूज़ पहले बना ली, अगर पेजेस ना बने हुए हैं तो वो हमारे लिंक नहीं होंगे। तो इसके लिए हमें सबसे पहले पेजेस बनाने पड़ेंगे। पेजेस बनाने के बाद हम मेन्यूज़ बनाएंगे। उसके बाद हम स्टेप बाय स्टेप मज़ीद आगे चलेंगे। तो आज की वीडियो का मेन टॉपिक हमारा ये था। अभी हमने theme को डाउनलोड करने के बाद उसकी कस्टमाइजेशन करनी है, मतलब वो जो चीज़ें नहीं चाहिए हमें उन, उन्हें रिमूव करना है। तो नेक्स्ट हम पेजेस वाली वीडियो बनाएंगे।
तो इधर भी आपका एक, इधर आपको सोशल आइकन नज़र आ रहे हैं, जिनको आप, जिनकी आपको ज़रूरत है वो आप रख लीजिएगा, जिनकी नहीं है वो आप रिमूव भी इधर से कर सकते हैं। तो मैं भी उन्हें रिमूव करूँगी। इधर से आ, इधर भी आपका एक ऐड नज़र आएगा, इधर भी आपका एक ऐड नज़र आएगा। तो इधर फुटर में भी आप पॉपुलर रिसेंट रैंडम पोस्ट को कनेक्ट कर सकते हैं, इंटरलिंक कर सकते हैं। तो इधर हम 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 अपने ब्लॉग के अबाउट कॉन्टैक्ट अस पेजेस बनाएंगे। ये पेजेस क्यों इम्पोर्टेंट है? क्योंकि जब हम अप्रूवल लेते हैं गूगल एडसेंस की तरफ से तो उनके लिए ये मस्ट होता है भी आप अपने पेजेस बनाएं। जो लोग पेजेस नहीं बनाते उन्हें अप्रूवल नहीं मिलती। अप्रूवल के साथ साथ ये मेन टॉपिक्स हैं अबाउट कॉन्टैक्ट अस के डिस्क्लेमर के आपने पेजेस बनाने हैं और आपका ये जो theme है ये रिस्पॉन्सिव होना चाहिए। रिस्पॉन्सिव का मतलब ये है कि आपकी स्क्रीन के फुल विथ को कवर करे, मतलब आपने जो वेबसाइट ओपन की है वो फुली कस्टमाइजेबल हो, व्यूएबल हो, भी आपके फुल स्क्रीन पर नज़र आए। अगर आप इसे मोबाइल पर ओपन करते हैं तो मोबाइल पर भी ये ऐसे ही सेम रिस्पॉन्सिव हो। तो अब हम करते हैं इसकी कस्टमाइजेशन। तो वापस से आपने अपने ब्लॉगर की डैशबोर्ड में आना है। इसके बाद आप लेआउट पर क्लिक करेंगे। लेआउट पर क्लिक करने के बाद इधर से हमें जो चीज़ें नहीं चाहिए उसे हम रिमूव करेंगे। इधर से हमें इंस्टाग्राम और पिंटरेस्ट नहीं चाहिए तो हम इसे रिमूव करेंगे। ये जो डिफ़ॉल्ट वेरिएबल्स हैं इसे हम इस पर क्लिक करेंगे। इस पर क्लिक करने के बाद इधर से हम जिनकी हमें ज़रूरत नहीं है उन्हें हम रिमूव करेंगे। तो इसकी हमें ज़रूरत नहीं है तो इसे हम रिमूव करते हैं। इसे भी रिमूव करते हैं, इसे भी, इसे सेव करते हैं। तो इसके बाद अब हम किसे रिमूव करेंगे? इसके बाद ये theme ऑप्शन है, इस पेंसिल पर आप क्लिक करेंगे। इस पेंसिल पर क्लिक करने के बाद आपने इधर से अगर सेटिंग करनी हुई तो आप कर लीजिएगा। करने के बाद आप इधर से सेव करेंगे। तो इसके बाद आप नीचे थोड़ा स्क्रॉल डाउन करेंगे, इधर है टॉप नेविगेशन।
टॉप नेविगेशन में ये होम अबाउट कॉन्टैक्ट अस के पेजेस हैं। ये जो हमें लेफ़्ट साइड पर टॉप पर नज़र आ रहे हैं होम अबाउट कॉन्टैक्ट, ये पेजेस पेजेस हैं। इन पेजेस को हम इधर से सेटअप करेंगे। इधर हम एडिट पर क्लिक करेंगे। एडिट पर क्लिक करने के बाद हम जब पेजेस बनाएंगे ना, तो पेजेस बनाने के बाद हम उनका जो लिंक होगा वो इधर पेस्ट करेंगे। वो भी मैं अपकमिंग वीडियोस में आपको बता दूंगी ये वाले पेजेस की आप कैसे सेटिंग करेंगे। तो अभी तो जस्ट मैं आपको बता रही हूँ, कस्टमाइजेशन का ओवरव्यू दे रही हूँ। तो इसके बाद सोशल टॉप आइकन है, ये जो हमें इधर नज़र आ रहे हैं ना, ये वाले आइकन फेसबुक, ट्विटर, इंस्टाग्राम और पिंटरेस्ट के ये वाले इधर आइकन हैं। तो ये वाले फेसबुक, ट्विटर, इंस्टाग्राम, पिंटरेस्ट, इन पर भी हम एडिट पर क्लिक करने के बाद फेसबुक अकाउंट के जो होगा लिंक वो इधर पेस्ट करेंगे, सेव करेंगे तो हमारा जो फेसबुक की अकाउंट होगा वो इधर ऐड हो जाएगा। तो ये भी अपकमिंग वीडियोस में मैं आपको बताऊंगी। फ़िलहाल हम ये देखेंगे जिनकी हमें ज़रूरत नहीं उन्हें हम रिमूव करेंगे। हमें इधर से पिंटरेस्ट और इंस्टाग्राम की ज़रूरत नहीं है तो हम इसे हम रिमूव करेंगे। तो इसके बाद हम सेव करेंगे। सेव करने के बाद हम इधर रिफ़्रेश करेंगे तो वो इधर से दो जो इंस्टाग्राम और पिंटरेस्ट होंगे वो रिमूव हो चुके होंगे। तो ये देखिए रिमूव हो गए। इसके बाद हम जो नेक्स्ट स्टेप है वो है, ये चार स्टेप हमने कर लिए। इसके बाद हम हेडर लोगो इस पर क्लिक करेंगे तो इधर से हम अपने ब्लॉग का ये जो लोगो है इसे हम चेंज कर सकते हैं। ये लोगो जो है आप इसे रिमूव करेंगे तो आपकी वेबसाइट का इधर नेम आ जाएगा। अगर आप नेम रखना चाहते हैं तो नेम रख सकते हैं, वरना आप गूगल से डाउन लोगो बनाने के बाद उसे इधर से अपलोड भी कर सकते हैं। तो मैं इधर रिमूव करती हूँ क्योंकि हमें ये लोगो नहीं चाहिए, हमें अपने वेबसाइट का नेम ही चाहिए। इसके बाद आप सेव करेंगे। सेव करने के बाद जो जो ये जो लोगो होगा ये वाला ये रिमूव हो चुका होगा तो आपकी वेबसाइट का नेम आ जाएगा। जैसे इधर मेरी वेबसाइट का नेम आ गया है न्यूज़ का।
जैसे इधर नेम था ये वाला न्यूज़ का, तो इधर भी न्यूज़ का नेम आ गया है। अगर आप ऐसे नेम नहीं रखना चाहते तो आप गूगल से एक वेबसाइट है डिज़ाइन ईवो डॉट कॉम, उस पर उसको आप गूगल पर टाइप करेंगे तो वो वेबसाइट ओपन हो जाएगी। तो उसके आप लोगो फ्री मेकर पर क्लिक करेंगे तो आप फ्री में उधर से एक लोगो बना सकते हैं। लोगो बनाने के बाद उससे आप इधर अपलोड कर सकते हैं अगर आपने लोगो अपलोड करना है। तो मैं तो जस्ट आपको बता रही हूँ कैसे आप कस्टमाइजेशन कर सकते हैं। ये आप पर डिपेंड है आप कैसे अपने ब्लॉग को बनाएंगे। इसके बाद हमने ये ये भी कर लिया है ऑप्शन। तो इसके बाद ये हेडर एड्स है, हेडर ऐड ये वाला है, ये वाला। तो इधर जब हमें अप्रूवल मिलेगी ना गूगल एडसेंस की तरफ से, तो वो वाला हम कोड इधर मैनुअल पेस्ट करेंगे तो वो हमारा जो ऐड होगा वो इधर लग जाएगा। इस कोड में हम ये जो कोड होगा ना, इस कोड को हम रिमूव करने के बाद जो एडसन का एडसन के ऐड का कोड होगा वो हम इधर पेस्ट करेंगे तो हमारे ऐड इस जगह पर लग जाएगा। इस जगह पर भी सेम ऐसे सेटिंग है, वो इधर नीचे आ रही है, इधर साइड बार पर उसका कोड है। तो इसके बाद मोबाइल लोगो भी आप इधर से चेंज कर सकते हैं। ये जो हमने लोगो अभी चेंज किया था, ये हेडर लोगो, ये हमने डेस्कटॉप साइड का लोगो चेंज किया था। इसी तरह हम मोबाइल का भी लोगो इधर से चेंज करते हैं। इसे हम रिमूव करेंगे। रिमूव करने के बाद हम इधर टाइटल देंगे न्यूज़ का। जैसे हमने डेस्कटॉप मोड पर भी अपनी वेबसाइट का नेम दिया था, तो इधर भी हम अपनी वेबसाइट का नेम देंगे मोबाइल पर जो लोगो होगा। इसके बाद हम सेव करेंगे। सेव करने के बाद तो ये मोबाइल पर भी आपका जो लोगो होगा वो चेंज हो जाएगा। तो इसके बाद आपने नीचे स्क्रॉल डाउन करना है। ये मेन मेन्यू है, drop down multi drop down menu, महंगा मेन्यू। इस पेंसिल पर आप क्लिक करेंगे तो इधर से आप अपनी मेन्यूज़ को जो, जो आपको चाहिए उसे ऐड कर लें, जो नहीं चाहिए उसे रिमूव भी आप कर सकते हैं। तो मैं इधर से ये वाली जो हैं मेन्यूज़ इनको रिमूव करती हूँ, आप भी रिमूव कर लीजिएगा जिनकी आपको ज़रूरत ना हो, अपनी रिक्वायरमेंट के अकॉर्डिंग आप इन्हें सेट कर लीजिएगा। ये जो मेन्यूज़ हैं मैं इन्हें अब रिमूव करूँगी इधर से। मुझे ये भी नहीं चाहिए, मल्टी ड्रॉप डाउन ये भी नहीं। तो हम खुद से जब मैं मेन्यूज़ वाली वीडियो बनाऊंगी ना तो उसमें मैं, मैं आपको कम्प्लीटली बताऊंगी कैसे आप अपने मेन्यूज़ को मैनुअल ऐड कर सकते हैं। तो अभी तो जस्ट हम customize कर रहे हैं, फालतू जो चीज़ें हैं, एक्स्ट्रा चीज़ें हैं, उनको हम इधर से रिमूव कर रहे हैं। तो उधर से हमने मेन्यूज़ को डिलीट किया है, तो ये हमारे पास एक ही सिर्फ मेन्यूज़ हैं। तो अपकमिंग वीडियोस में हम मेन्यूज़ को ऐड करेंगे। इसके बाद न्यूज़ स्टिकर है। ये स्टिकर क्या होते हैं, जब आप अपनी पोस्ट को इधर से पब्लिश करते हैं ना तो आपकी पोस्ट पर ऐसे स्टिकर ऐड होते हैं। मतलब आपकी जो कैटेगरी होती है ना, कैटेगरी के जो नेम होते हैं वो आपकी पोस्ट पोस्ट पर स्टिकर की सूरत में आते हैं। तो इसके बाद हॉट पोस्ट पर इसको भी आप अगर रखना चाहते हैं तो आप इसे रख सकते हैं, वरना इसे रिमूव कर लें। मैं इधर से रिमूव कर रही हूँ। और अगर आपने किसी चीज़ को ऐड करना हो ना तो आप इधर ऐड अ गैजेट पर क्लिक करेंगे तो जो इधर चीज़ होगी वो अगर, अगर आपको नहीं चाहिए तो आप इधर से मल्टीपल चीज़ें भी ऐड कर सकते हैं। इधर से आप ब्लॉग सर्च भी ऐड कर सकते हैं, जावा स्क्रिप्ट, प्रोफाइल, अगर आपने page header, followers, images, pages, links, text etcetera आप जो भी ऐड करना चाहते हैं, लोगो, ट्रांसलेटर, तो आप इधर से ऐड भी कर सकते हैं। फॉर एग्जांपल कॉन्टैक्ट फॉर्म को मैं क्लिक करती हूँ तो आप प्लस पर क्लिक करेंगे और इसके बाद अपना फॉर्म का नेम टाइप करेंगे और सेव करेंगे तो वो आपका इधर ऐड हो जाएगा। मतलब आपके हेडर के इधर ऐड हो जाएगा। तो आप इधर से भी एक्स्ट्रा जो आपको ज़रूरत हो जिस चीज़ की आप उसे ऐड कर सकते हैं। वीडियो बहुत लॉन्ग बन रही है तो मैं जल्दी जल्दी बता देती हूँ आपको। तो इधर से आप साइड बार पर भी जो चीज़ें हैं एट्रीब्यूशन इसे आप रिमूव कर दें जितनी इम्पोर्टेंट नहीं होती है। इधर से सी एस एस ऑप्शन इसे भी आप रिमूव कर दें। और डिफ़ॉल्ट वेरिएबल्स इसे भी आप रिमूव कर दें इधर से। लिंक लिस्ट इसे भी रिमूव करें आप, क्योंकि हमने ये वाली जो लिस्ट है इन्हें टॉप पर, लेफ़्ट साइड पर और फुटर पर इसे हमने ऐड करना है, तो इसलिए हमें साइड बार पर इसकी ज़रूरत नहीं है। तो टॉप बार मेन्यू वेजिट इसे अभी हम रिमूव करेंगे क्योंकि हमने हेडर में इसे ऐड किया हुआ है, तो हम नहीं चाहते हम साइड बार पर भी इसे शो करें। टॉप टॉप सोशल विजिट ये जो हैं ये वाले, इनको हम वही रखेंगे जिनकी हमें ज़रूरत है। एक्स्ट्रा चीज़ें हम इधर से रिमूव कर देंगे। इसके बाद ऊपर भी हमने इधर फेसबुक ट्विटर का रखा था, तो इधर भी मैं दो ही रखूँगी। आपको जिसकी ज़रूरत हो आप उतने सेलेक्ट इधर से कर सकते हैं। मैं जस्ट आपको तरीका बता रही हूँ कैसे आप इसे डिलीट करेंगे अपने रिक्वायरमेंट के अकॉर्डिंग। इसे बा, इसके बाद आप इधर से सेव करेंगे। सेव करने के बाद आप लिंक लिस्ट इसे भी आप इधर से रिमूव करें। ये एक्स्ट्रा चीज़ें होती हैं, जब हम theme को डाउनलोड करते हैं तो वो बाय डिफ़ॉल्ट ही आ जाती है हमारे theme में। इसे भी आप इधर से रिमूव कर दें अगर करना चाहते हैं तो। इसे भी रिमूव करें इधर से। फीचर पोस्ट इसे रहने दें। सर्च this blog इसे भी रहने दें। और अबाउट मी को आप डिलीट कर दें इधर से। इसके बाद ब्लॉग आर्काइव इसे भी आप इधर से रिमूव कर दें। अबाउट अस कितनी एक्स्ट्रा चीज़ें दी हुई इन्होंने। मोबाइल लोगो इसे भी आप इधर से रिमूव करें।
वीडियो को आपने कंप्लीट वॉच करना है, फिर जहाँ से आप छोड़ेंगे आपको समझ नहीं आएगी। रीसेंट पोस्ट, इसे भी आप रिमूव करें इधर से। सोशल प्लगइन, इसे भी आप रिमूव करें। फेसबुक, इसे भी रिमूव करें इधर से। इसे भी रिमूव करें आप इधर से। रैंडम पोस्ट, इसे रहने दें आप। मेन्यू फुटर, इसे भी आप रिमूव करें इधर से। ऐड स्पेस, ये अगर आप रखना चाहते हैं तो रख लें, ऐड ही है इधर, तो मैं इसे रहने देती हूँ। सब्सक्राइब आस, इसे भी आप रहने दें इधर से। तो सोशल प्लगइन, इसे आप रिमूव करें। पॉपुलर पोस्ट, इसे रहने दें। फॉलो बाय ईमेल, इसे भी रहने दें। लेबल्स हैं, इसे आप रिमूव कर दें। इसके बाद सेक्शन लेफ्ट इधर नीचे है ये वाले, तो random post, recent post, popular post, इससे इन चीज़ों को अगर आप रखना चाहते हैं तो रखने रख लें, वरना इसे भी आप रिमूव कर सकते हैं। और इधर से जो भी आपने एक्स्ट्रा चीज़ जिस भी चीज़ पर ऐड करनी हो प्लस पर क्लिक करेंगे तो इधर से आप मल्टीपल चीज़ों को ऐड कर सकते हैं प्लस पर क्लिक करने के बाद, सेव करने के बाद। या और इधर भी ऐसे सेम ये वाली सेटिंग हर लिंक पर दी हुई है, हेडर पर दी हुई है, साइड बार पर दी, दी हुई है, टॉप पर दी हुई है। जिस पर भी आप क्लिक करेंगे, जहाँ से भी आप अपनी रिक्वायरमेंट के अकॉर्डिंग ऐड करना चाहते हैं, जिस भी चीज़ को आप ऐड कर सकते हैं। मैंने आपको तरीका बता दिया कैसे आप करेंगे। तो इसके बाद मेन्यू फुटर है, तो इधर से भी आप जो मेन्यू का फुटर है इधर से आप अपने पेजेस को ऐड करेंगे और उनका जो क्रेडिट है इसे आप चेंज भी इधर से कर सकते हैं। तो नॉर्मली ऐसे होता है चेंज। तो इधर से हम ये वाले जो पेजेस हैं इन्हें हम इधर फुटर मेन्यू से ऐड करेंगे। तो अभी फ़िलहाल हम नेक्स्ट अपकमिंग वीडियोस में करेंगे कंप्लीट सेटिंग। तो हमने ये वाली कस्टमाइजेशन अपने theme की कर ली है। तो मैं आपको रिफ़्रेश करके दिखा देती हूँ इधर से कितनी चीज़ें रिमूव हो चुकी हैं। तो आपने भी सेम ऐसे ही प्रोसेस करना है। जहाँ से समझ ना आए कमेंट सेक्शन में पूछिएगा, मैं उसके बारे में भी गाइड कर दूँगी। तो ये देखें काफ़ी हद तक हमारे ब्लॉगर पर जो एक्स्ट्रा चीज़ें थी वो डिलीट हो चुकी है। अगर आपने सब्सक्राइबर्स को डिलीट करना है तो आप इधर से डिलीट भी कर सकते हैं लेआउट से। तो मैं इसे भी सब्सक्राइबर्स में वीडियो लगी हुई है तो मैं इसे भी रिमूव कर देती हूँ इधर से। तो इसके बाद आप रिफ़्रेश करेंगे तो वीडियो भी रिमूव हो जाएगी सब्सक्राइबर्स वाले।
उम्मीद करती हूँ आपको मेरी वीडियो पसंद आई होगी। मेरी वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें। अगर किसी चीज़ की समझ नहीं आई तो कमेंट सेक्शन में पूछिएगा, मैं रिप्लाई करूँगी। अल्लाह हाफिज़।